The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
हाँ जी, नमस्कार दोस्तों। तो नींद के बहुत बहुत प्रॉब्लम चलती है लोगों को और नींद क्यों नहीं आती, व्हाट आर द फैक्टर्स जो आपकी नींद को अफेक्ट करती हैं, आज वो समझेंगे। और आज स्लीप के ऐसे ऐसे बेसिक्स आपको समझाएँगे क्योंकि you know, you should know कि ये वीडियो बहुत ज़रूरी है और आपके लिए नींद बहुत ज़रूरी है क्योंकि फिजिकली, मेंटली आपके नींद के स्टेजेस में गुजरना आपके हेल्थ के लिए, आपके बॉडी के लिए, आपके इम्यून सिस्टम के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है। और कई सारे लोग जो हैं, कई सारे फैक्टर्स हैं आपकी स्लीप की क्वालिटी को अफेक्ट करते हैं, इंक्लूडिंग आपने रात को क्या खा लिया था, आपके रूम का टेम्परेचर वही गर्म हो गया तो फिर नींद नहीं आएगी। So there are actually many factors which can affect your sleep. That is the topic for today, what factors can affect your sleep, right? नींद नहीं। और अगर आप जानना चाहें स्लीप के स्टेजेस क्या है, वो भी वीडियो बना रखा है, और इरेगुलर स्लीप है, डिलेड स्लीप है, इन पे वीडियोस ऑलरेडी हैं, जरूर देखेंगे सर्च करके। सर्च कैसे करेंगे? Sleep by Dr.Education YouTube पे सर्च मारिए, आपको मिल जाएगा। ऑलराइट, सो नेक्स्ट चीज जो है, what are the factors which affect your sleep. याद रखिए स्लीप में बेसिकली कोई भी हो क्या रहा है, आपके स्लीप और वेक साइकिल में कहीं ना कहीं ब्रेन के अंदर कुछ केमिकल सिग्नल्स ही तो हो रहे हैं, राइट? न्यूरोट्रांसमीटर ही तो हैं। So that is what can actually, उसके जो बैलेंस है, उसके जो बैलेंस में शिफ्ट्स हैं वो आपको जगा सकते हैं, आपको सुला सकते हैं। तो उन, उन केमिकल्स को, न्यूरोट्रांसमीटर को जो भी चीज अफेक्ट करेगी वो आपकी स्लीप को अफेक्ट करेगी, राइट? जैसे अल्कोहल, दारू, जी हाँ, जो दारू जो है इसके वजह से you fall into a light sleep, नींद जल्दी आ जाती है लेकिन डेप्थ में नहीं जाती मेरे दोस्त। और अगर आपने हमारा स्लीप के स्टेजेस वाला, नींद के स्टेजेस वाला वीडियो देखा है तो आपको पता है कि डेप्थ में नहीं सोए तो क्या सोए, कोई फायदा हुआ नहीं आपका। So it reduces the deeper stages of sleep, आपके आरईएम स्लीप, और उसके वजह से एक्चुअली में जो स्लीप के फायदे मिलने चाहिए, आपकी बॉडी में रिलैक्सेशन होना चाहिए, वो नहीं हो पाता। अल्टीमेटली आपको थकान महसूस होती है, अल्टीमेटली आपकी बॉडी पेन्स होती हैं। तो alcohol affects your sleep badly. So दारू पीना is not good, thumbs down है जी इसके लिए, ओके। और कभी-कभी पी लिया तो कोई बात नहीं, उसके लिए सेफ लिमिट वाला वीडियो भी है, मतलब ऐसा भी नहीं बोलोगे सर ऐसा भी क्या बोल रहे हो, right? So if you drink then नीचे लिख के बताओ कितना पीते हो, तो हम बताएँगे कि वो सेफ है कि नहीं है, ठीक है। नीचे लिख के बताओ कितना पीते हो, कितना रेगुलर पीते हो, वो सेफ लिमिट में आता है कि नहीं, हम बता देंगे आपको नीचे कमेंट सेक्शन में, ठीक है। और caffeine बिल्कुल coffee, चाय, coffee, caffeine, सूडोएफ्रीन, ये सारे, सूडोएफ्रीन एक दवा में आती है जो आप सर्दी वर्दी के लिए लेते हैं, सर्दी, और caffeine जो है चाय, coffee, caffeinated drinks, cola, soda, कई सारी चीज़ों में है। और ये जो चीज़ें हैं दे स्टिमुलेट योर ब्रेन, और ये इसी वजह से बोलते हैं ना सर्दी की दवा की वजह से कई बार हो सकता है कि आपको सूडोएफ्रीन वाली एक, एक चीज़ है, एक दूसरी सर्दी की दवा सिट्रीजिन से नींद आती है, सूडोएफ्रीन से बंदा जाग जाता है, इंसोम्निया हो सकता है। तो इसके वजह से स्लीप को देखना पड़ेगा आपको। तो caffeine कितना पीते हैं, चाय coffee कितनी पीते हैं, ये भी लिख के बता सकते हैं नीचे, वो भी हम आपको बता सकते हैं आपके लिए सेफ है कि नहीं है। और caffeine जो है ड्रग्स कई बार दवाइयों में भी आता है, डिकंजेस्टेंट में भी आता है, सूडोएफ्रीन भी डिकंजेस्टेंट में आता है जो आप सर्दी वर्दी में लेते हैं, उसकी वजह से भी इंसोम्निया हो सकता है। तो caffeine जो है रात को ना लिया करो, चाय coffee जो है रात को छः सात बजे के बाद मत लिया करो। उसके बाद anti depressant, actual anti depressant जो होती हैं जिनसे नींद आती है, एंटी डिप्रेसेंट जिससे नहीं, वो भी आपकी deep sleep, REM sleep जो deep sleep है उसको कम कर देती है। अल्टीमेटली स्लीप के बेनिफिट्स कम हो जाते हैं मेरे दोस्त, तो वो भी रेगुलर लेना अच्छी बात नहीं। फिर जो स्मोक करते हैं, जो हेवीली स्मोक करते हैं, उनमें भी जो स्लीप होती है वो लाइट होती है किसी भी नशे की चीज़ से, बिकॉज अल्टीमेटली नींद की गोलियां भी नशे की स्लीप है, उससे स्लीप लाइट हो जाती है, आरईएम स्लीप कम हो जाती है, deep sleep कम हो जाती है। और इसके वजह से कई बार ऐसा भी होता है कि कुछ घंटे के बाद आप जाग जाते हैं, और अगर आप मान लीजिए निकोटीन नहीं मिल रहा आपको, निकोटीन खत्म हो गया बॉडी को, तब फट से जाग आ जाती है, तो निकोटीन विड्रॉवल भी हो सकता है इसमें। तो smoking is also one factor which affects your sleep. फिर very hot and very cold environment, बहुत ही गर्मी है, बहुत ही ठंडी है, तो उससे भी आपकी आरईएम स्लीप, आपकी deep sleep disrupt हो जाएगी। आपकी deep sleep डिसरप्ट हो जाएगी because because you are less able to regulate your body temperature during your REM sleep. इस वजह से आपका एक्सटर्नल टेम्परेचर जो है कंफर्टेबल होना बहुत जरूरी है नींद के टाइम। उसके बाद कितनी नींद चाहिए आपको, अल्टीमेट सवाल यही आता है सबके, है कि नहीं? छोटे बच्चे, इन्फेंट, उनको सोलह घंटे खाए सोए, खाए सोए, दूध पिए सोए, दूध पिए सोए, और कुछ आता रहता नहीं है। और बाकी सब तो वो सोते पाते खाते करते रहते हैं, आपको पता ही है, सफाई भी आप ही करते हो। टॉडलर्स और प्री स्कूल वाले जो हैं उनको कम से कम बारह घंटे सोना चाहिए भैया, वेरी डिफिकल्ट। आजकल के जो प्री स्कूलर्स हैं वो जागते जा रहे हैं, तो उनको सुलाओ। उसके बाद टीनेजर जो हैं उन लोगों को कम से कम नौ घंटे, बिकॉज उनके अंदर हार्मोनल एक्टिविटी, ग्रोथ होनी है, अच्छी हाइट चाहिए, तो नौ घंटे सो, नहीं चाहिए हम क्या कर सकते भाई, नहीं सो, छह घंटे सोऊंगा मैं, है पढ़ाई करूंगा मैं पांच घंटे चार घंटे, हाइट नहीं बढ़ेगी, ग्रोथ नहीं होगी, मोटे हो जाओगे, हमको क्या लेना देना। आपका है भैया, आप कितने घंटे सोते हो टीनेजर, नीचे लिख के बताओ। टीनेजर छोड़ो, आप कितने घंटे सोते हो वैसे ही लिख के बता दो कमेंट पे, सो हम देखेंगे कितने लोग क्या सोते हैं, आपको भी पता चलेगा, है कि नहीं। एडल्ट्स जो होते हैं उनको सात से नौ घंटे एवरेज नींद जरूरी है। एडल्ट्स में कुछ लोग बोलते हैं हम पांच घंटे सो के भी सब बढ़िया है जी, कुछ लोग बोलते हैं हमको दस घंटे चाहिए नहीं तो अच्छा नहीं लगता। तो ये एवरेज की मात्रा में सात घंटे बेस्ट मानी जाती है। कई लोग पांच घंटे छह घंटे में फिर भी काम चला लेते हैं। प्रेग्नेंट लोग जो हैं उनको ज्यादा नींद चाहिए पहले ट्राइमेस्टर यानी फर्स्ट थ्री मंथ्स में जरूरी है अच्छी ज्यादा नींद, नौ घंटे की नींद लेनी, ठीक है।
तो हो गए कितने सोना है, हो गया, पता चल गया क्या होता है, कौन कौन सी चीज़ अफेक्ट करती है नींद में। तो कृपया कृपया इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें, और अगर आपने बेल का बटन नहीं दबाया तो अच्छे से दबा लें, और उसमें आता है ना ऐसे ऑल ऑल दबा देंगे इसमें, ठीक है, और ताकि हमारे नोटिफिकेशन आपको मिले, ठीक है। धन्यवाद। छोटी छोटी वीडियो, अच्छी वीडियोस आपको पसंद आ रही है तो अपना अपने नीचे रिव्यू दीजिए, बताइए कैसा है, और जल्द ही चैनल मेंबरशिप्स भी आने वाले हैं, तो will see you there. Thank you, stay connected, stay healthy.